Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 3 जनवरी 2021 और आज हम 2 जनवरी और 3 जनवरी दोनों ही दिन के Important current affairs डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज की पहले न्यूज़ है, food and agriculture organisation has named 4 Asian tea cultivation sites as globally important agricultural heritage systems. खाद्य और कृषि संगठन ने 4 एशियाई चाय खेती साइटों को विश्व स्तर पर महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणालियों यानी कि जी आई ए एच एस के रूप में नामित किया है। तो ये जो जी आई ए एच एस सिस्टम है यानी कि globally important agricultural heritage system, ये इनिशिएटिव शुरू किया गया था फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 2002 में। और इसे शुरू क्यों किया गया था? तो पूरे विश्व भर में जो अलग-अलग देश हैं तो सब जगह की अलग-अलग जो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर सिस्टम है वहाँ का, उनको आइडेंटिफिकेशन करने के लिए यानी उनकी पहचान के लिए और उनके संरक्षण के लिए इसे शुरू किया गया था। तो अभी हाल ही में एशिया से 4, अ, जो टी कल्टीवेशन होती है जहाँ पे चाय की खेती होती है, ऐसी 4 साइटों को जी आई ए एच एस में नामित किया गया है। तो पहली साइट है the pure traditional tea agro system जो कि चाइना की है। दूसरी है Fuzhou jasmine and tea culture system, ये भी चाइना की है। तीसरी है traditional tea grass integrated system in Shizuoka, ये जापान की है। और चौथी है traditional Haedong tea agro system in Hwanghae Myeon, ये है साउथ कोरिया की। तो इन चारों साइटों को नामित किया गया है। और बात करें फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की, तो यहाँ के डायरेक्टर जनरल हैं क्यू डोंगयू और इसका हेडक्वार्टर है रोम, इटली में। नेक्स्ट अपडेट है Ramesh Pokhriyal Nishank has laid foundation stone of India's first test bed Tihan. Ramesh Pokhriyal Nishank ji ने भारत के पहले परीक्षित तिहान की आधारशिला रखी है। तो सबसे पहले आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है तिहान का फुल फॉर्म। ओके, ये इसका फुल फॉर्म पूछ सकता है एग्जाम में। तिहान का फुल फॉर्म है technology innovation hub on autonomous navigation system. तो यहाँ पे आप ये देख रहे हैं, ये एक तरह का टेस्ट बेड है। टेस्ट बेड क्या होता है? ये भी एक तरह से लैब की तरह ही होता है। ओके, एक प्लेस बनाया जाता है जहाँ पे ये जो सिस्टम होते हैं इनकी टेस्टिंग वगैरह की जाती है। तो इसी तरह का ये ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम के लिए टेस्ट बेड बनाया गया है जो कि भारत का पहला टेस्ट बेड है इस टाइप का। इसी की आधारशिला रखी गई है रमेश पोखरियाल निशंक जी के द्वारा। और ये होगा कहाँ पे? इसकी आधारशिला रखी गई है आई आई टी हैदराबाद में। तो जो भी, अ, एरियल व्हीकल्स होते हैं अनमैंड, यानी जिसमें कोई पर्सन नहीं होता है, रिमोटली उन्हें ऑपरेट किया जाता है, उनके लिए नेविगेशन सिस्टम के लिए डेवलप करने के लिए इसे शुरू किया गया है। और इसके लिए जो department of science and technology है भारत सरकार का, उन्होंने आई आई टी हैदराबाद को 135 करोड़ रुपए भी सैंक्शन किए हैं।
नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Jharkhand government has launch Kisan Fasal Rahat Yojana. Jharkhand सरकार ने किसान फसल राहत योजना शुरू की है। तो झारखंड सरकार के द्वारा ये वहाँ की खुद की स्टेट की क्रॉप रिलीफ स्कीम है, जो कि रिप्लेस करेगी भारत सरकार की स्कीम को, जो कि थी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ओके, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ये भारत सरकार की स्कीम थी और इसी स्कीम के रिप्लेसमेंट के तौर पे झारखंड की खुद की स्कीम है किसान फसल राहत योजना। तो इसमें होगा क्या, जो भी किसान हैं झारखंड के, तो उनकी जब क्रॉप डैमेज होगी, अगर कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम होती है, कोई नेचुरल हैजार्ड आता है, तो उसके कारण अगर उनकी जो क्रॉप डैमेज होती है तो झारखंड की सरकार की तरफ से उन्हें फाइनेंशियली हेल्प की जाएगी। इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा department of agriculture, animal husbandry and cooperative Jharkhand Jharkhand के द्वारा। बात करें झारखंड की तो यहाँ की कैपिटल है रांची, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट अपडेट है Amarinder Singh launched Digi Nest mobile application. Amarinder Singh ji ने Digi Nest mobile application launch किया है। तो अमरिंदर सिंह जो हैं ये पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं और इन्होंने अभी हाल ही में Digi Nest mobile application launch किया है ताकि जो पंजाब के पर्सन हैं और पीपल हैं तो वो आसानी से अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम होती है तो जो भी हायर लेवल के ऑफिसर्स हैं उन तक पहुँच सकें, उनसे कांटेक्ट कर सकें ईमेल या कॉल के थ्रू। ओके, इसके अलावा अमरिंदर सिंह जी ने Punjab advertisement release order system को भी रिलीज़ किया है और इसके रिलीज़ हो जाने के बाद जो पर्सन हैं ये आसानी से जान सकते हैं, यानी कि जो भी स्टेट गवर्नमेंट का एडवर्टाइजमेंट का प्रोसेस होता है तो उसमें एक तरह से ये पारदर्शिता लाएगा। ओके, और किस तरह से पेमेंट की जाती है मीडिया हाउस को, ये सारी चीज़ें में ये पारदर्शिता लाएगा। तो अमरिंदर सिंह जी चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, यहाँ की कैपिटल है चंडीगढ़ और गवर्नर हैं VP Singh Badnore. Next update है ministry of external affairs has launched global Pravasi Rishta portal and mobile application. विदेश मंत्रालय ने ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो इस ऐप के और वेब पोर्टल के लॉन्च होने जाने के बाद लगभग पूरे विश्व भर में 3.12 करोड़ इंडियन जो हैं पूरे विश्व भर में रह रहे हैं वो आपस में कनेक्ट हो सकते हैं। और यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा डायस्पोरा। डायस्पोरा का मतलब क्या होता है? डायस्पोरा ऐसे पर्सन को कहते हैं जो कि अपनी कंट्री छोड़ के किसी दूसरी कंट्रीज़ में जाके बस जाते हैं। तो ऐसे ही भारतीय को कहा जा रहा है इंडियन डायस्पोरा, जो कि भारत छोड़ के अब दूसरे अलग अलग देशों में बस चुके हैं। तो मिनिस्टर ऑफ जो स्टेट हैं, एक्सटर्नल अफेयर के minister of state V Muraleedharan ji, इन्होंने लॉन्च किया है इस पोर्टल को। तो जो पोर्टल है इसको लॉन्च किया जाएगा इंडियन मिशंस के द्वारा। उसके अलावा जो मोबाइल एप्लीकेशन है इसको यूज़ किया जाएगा जो भारत के पर्सन हैं या भारत के डायस्पोरा हैं उनके द्वारा।
और इसको इस्टेब्लिश करने का, इसको लाने का मकसद क्या था? इसको लाने का मकसद यही था कि जो पूरे विश्व भर में अलग अलग जगह इंडिया के लोग रह रहे हैं, इंडियन कम्युनिटी रह रही है, तो नॉर्मल सिचुएशन या कोई भी इमरजेंसी आती है तो वो जल्द से जल्द जो भारत का विदेश मंत्रालय है उनसे कांटेक्ट कर सकें, उनसे कम्युनिकेट कर सकें। तो इसी कारण से इस वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट अपडेट है, Narendra Singh Tomar inaugurated virtual agri hackathon 2020। Narendra Singh Tomar ji ने आभासी एग्री हैकाथॉन 2020 का उद्घाटन किया है। तो नरेंद्र सिंह तोमर जी भारत के एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, ओके, और उन्होंने अभी हाल ही में लॉन्च किया है आभासी एग्री हैकाथॉन 2020 का। और ये बताया जा रहा है कि ये भारत का सबसे बड़ा वर्चुअल प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो एग्रीकल्चर यानी कृषि का क्षेत्र है उससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है डिस्कस की जाएंगी और जो भी नई नई टेक्निक हैं, इनोवेशन है, ये सारी चीज़ वहाँ पे डिस्कस की जाएंगी डायलॉग में। तो इस इवेंट में लगभग 50 से भी ज़्यादा स्पीकर्स पार्टिसिपेट करेंगे जो कि एग्रीकल्चर के क्षेत्र में अपने अपने जो उनके व्यूज़ हैं और जो उनके विचार हैं ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो इसमें होगा क्या, पूरे भारत भर में जितने भी यंग और इनोवेटिव माइंड्स हैं, स्टार्टअप हैं, कि जो भी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में प्रॉब्लम चल रही हैं तो प्रॉब्लम बताई जाएंगी और जो भी यंग माइंड्स हैं या स्टार्टअप हैं तो उनका काम होगा अपना जो भी उनका आइडिया है, जो भी उनके इनोवेटिव सॉल्यूशंस हैं, इन सब का यूज़ करके जो भी प्रॉब्लम है कृषि क्षेत्र में उसको दूर करना। ओके, तो जो यहाँ का विनर होगा उनको 1 लाख रुपए दिया जाएगा। उसके अलावा जो भी उनका सॉल्यूशन होगा उसके फील्ड ट्रायल के लिए उनको इंक्यूबेशन सपोर्ट भी दिया जाएगा सरकार की तरफ से। नेक्स्ट अपडेट है, Reserve Bank of India has released digital payments index. भारतीय रिजर्व bank ने डिजिटल पेमेंट्स इंडेक्स जारी किया है। तो भारतीय रिजर्व bank ने अभी हाल ही में ये इंडेक्स जारी किया है और इसको क्यों जारी किया गया है, इसको जारी करने का मेन एम था कि भारत में जो पेमेंट है उसमें कितना ज़्यादा डिजिटलाइजेशन हो चुका है ये चेक करने का। तो इस इंडेक्स में पाया गया है कि जो डिजिटल पेमेंट है इसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें राइज देखा गया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा देखा गया है पिछले कुछ समय में। तो इस रिपोर्ट को बनाने के लिए मेनली 5 पैरामीटर्स रखे गए थे। एक था consumer centricity, payment infrastructure supply side factor, payment infrastructure demand side factor, payment enablers और पेमेंट परफॉर्मेंस। तो ये 5 पैरामीटर्स रखे गए थे, इसी के बेसिस पे ये रिपोर्ट बनाई गई है इंडेक्स। और इस इंडेक्स में जो डीपीआई स्कोर निकल के आया है, तो पिछले साल मार्च दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में जो डीपीआई स्कोर था ये था 153.47 और क्योंकि अब डिजिटल पेमेंट में बढ़ावा देखा गया है पिछले कुछ समय पास्ट में, तो अब जो डीपीआई है ये बढ़ गया है। तो 2020 के मार्च में जो डीपीआई सामने आया था ये था 207.84। ओके, उसके बाद आरबीआई ने ये भी डिस्कस किया है, बताया है कि जो इंडेक्स है अब इसको सेमी एनुअल बेसिस पे रिलीज़ किया जाएगा मार्च 2021 से, यानी हर छः महीने पे इसे अब रिलीज़ किया जाएगा। बात करें रिजर्व bank ऑफ इंडिया की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। यहाँ के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास और हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में।
नेक्स्ट अपडेट है Sunit Sharma has been appointed as new chairman and CEO of railway board. Sunit Sharma ji को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ये हैं सुनीत शर्मा जी और ये बन गए हैं रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ। ओके, ये रिप्लेस करेंगे वी के यादव जी यानी विनोद कुमार यादव जी को। और 1 जनवरी 2021 से इनका कार्यकाल शुरू हो गया है। और इसके पहले जो सुनीत शर्मा जी हैं ये ईस्टर्न Railways के जनरल मैनेजर थे। बात करें रेलवे की तो जो रेलवे का बोर्ड है इसकी स्थापना हुई थी 1905 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट अपडेट है doctor J A Jayalal becomes new national president of Indian Medical Association. Doctor J A Jayalal ji Indian Medical Association के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं। तो ये हैं डॉक्टर जे ए जयलाल और ये इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के नए नेशनल प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं। ओके, और ये जो कन्याकुमारी मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे ये सर्जरी के प्रोफेसर हैं। तो जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है इसकी स्थापना हुई थी 1928 में और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट अपडेट है P Ravi Kumar has been appointed as new chief secretary of Karnataka. P Ravi Kumar ji को कर्नाटका का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। तो ये हैं पी रवि कुमार जी और ये बन गए हैं कर्नाटका के नए मुख्य सचिव और ये कर्नाटका के थर्टी एट्थ चीफ सेक्रेटरी होंगे और ये रिप्लेस करेंगे टी एम विजय भास्कर जी को। बात करें कर्नाटका की तो यहाँ की कैपिटल है बेंगलुरु, चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा और गवर्नर हैं वाजूभाई वाला। नेक्स्ट अपडेट है cabinet approved export of indigenously developed Akash missile system. मंत्रिमंडल ने स्वदेशी रूप से विकसित आकाश मिसाइल प्रणाली के निर्यात को मंजूरी दी है। तो अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल जिसकी अध्यक्षता नरेंद्र मोदी जी ने की, तो उन्होंने जो स्वदेशी निर्मित है मिसाइल प्रणाली आकाश मिसाइल प्रणाली, इसके निर्यात यानी एक्सपोर्ट को अपनी मंजूरी दे दी है। इसके अलावा मंत्रिमंडल ने यह भी मंजूरी दी है कि एक कमेटी का सेटअप किया जाएगा ताकि जो एक्सपोर्ट्स के लिए अप्रूवल्स हैं उनको जल्दी से जल्दी अप्रूव किया जा सके। बात करें आकाश की तो आकाश एक short range surface to air missile है जिसकी रेंज है 25 किलोमीटर की। ओके, तो इसका काम क्या होगा, जो भी एयर अटैक होते हैं तो ऐसे जगहों को सेव करने में, उनको बचाने में, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए इस मिसाइल का यूज़ किया जाता है। तो इंडियन एयर फोर्स में इसे शामिल किया गया था 2014 में और इंडियन आर्मी में इसे शामिल किया गया था 2015 में। नेक्स्ट अपडेट है Indian Coast Guard signed MOU with seven countries for cooperation in maritime search and rescue operations. Indian Coast Guard ने समुद्री खोज और बचाव कार्यों में सहयोग के लिए सात देशों के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो कौन-कौन सी सात कंट्रीज़ हैं ये? Japan, Philippines, Thailand, Myanmar, Sri Lanka, Indonesia और वियतनाम।
तो अभी हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड ने इन्हीं सात कंट्रीज़ के साथ एमओयू साइन किया है maritime search and rescue operation में कोऑपरेशन के लिए। और इन सात कंट्रीज़ के साथ जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ये समय समय पे ट्रेनिंग के लिए एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइज भी कराता आ रहा है। बात करें इंडियन कोस्ट गार्ड की तो यहाँ के डायरेक्टर जनरल हैं कृष्णा स्वामी नटराजन। इसका मोटो है वयम रक्षामा, ये एक संस्कृत है, संस्कृत का वर्ड है। इसका Hindi मीनिंग होता है वी प्रोटेक्ट और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट अपडेट है DRDO and Indian Navy successfully tested air drop container Sahayak NG. DRDO और भारतीय नौसेना ने नए एयर ड्रॉप कंटेनर सहायक एनजी का सफल परीक्षण किया है। तो ये जो सहायक एनजी है ये एडवांस्ड वर्जन है सहायक एम के वन का, और अभी हाल ही में डीआरडीओ और इंडियन नेवी द्वारा मिलके इसका सफल परीक्षण किया गया है गोवा से। ओके, तो एक्चुअली में ये है क्या, ये एक तरह का एयर ड्रॉप कंटेनर है। ओके, तो होता क्या है, जैसे नेवी की कोई शिप है, ये समुद्र के बीच में है, ओके, और अगर समझ लीजिए लड़ाई चल रही है तो उस टाइम पे अगर इस यहाँ पे जो भी जवान हैं उनको हथियार कम पड़ गए, हथियार की सप्लाई चाहिए या खाना वगैरह कोई भी ज़रूरत की चीज़ें हैं उनकी सप्लाई चाहिए, तो शिप तो वापस आएगी नहीं। तो ये जो एयर ड्रॉप कंटेनर होता है इसमें वो सारी चीज़ें रख दी जाती हैं जो भी ज़रूरत की हैं। उसके बाद किसी भी प्लेन के प्लेन से ले जाके इस कंटेनर को शिप में ड्रॉप कर दिया जाता है। उसके बाद जो सामान है ये शिप तक पहुंच जाता है। तो ये एक तरह का GPS aided air drop container है, मतलब जीपीएस से लेस है और इसमें लगभग 50 किलो तक का जो वेट है इसे कैरी किया जा सकता है। बात करें डीआरडीओ की तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. यहाँ के चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में। नेक्स्ट अपडेट है Indian army chief M M Naravane receives guard of honour in South Korea. भारतीय सेना प्रमुख एम एम नरवाने जी को दक्षिण कोरिया में गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। तो अभी हाल ही में जो इंडियन आर्मी के चीफ हैं एम एम नरवाने जी, ये दक्षिण कोरिया के दौरे पे थे और वहीं पे उनके आर्मी के हेडक्वार्टर में इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। ओके, तो बात करें साउथ कोरिया की तो यहाँ की कैपिटल है सियोल, प्रेसिडेंट हैं मून जे इन और प्राइम मिनिस्टर हैं चुंग साई क्यून और करेंसी है Korean Republic won. Next update है Lewis Hamilton received a knighthood in the United Kingdom. Lewis Hamilton को यूनाइटेड किंगडम में नाइटहुड की उपाधि मिली है। तो ये हैं लुइस हैमिल्टन, इन्हें आप अच्छी तरह जानते होंगे। इस साल का एफ वन वर्ल्ड चैम्पियनशिप इन्होंने जीता है और ओवरऑल इन्होंने टोटल सात वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती हैं। तो इन्हीं को अभी हाल ही में यूनाइटेड किंगडम में नाइटहुड की उपाधि दी गई है।
नेक्स्ट अपडेट है V K Yadav has been conferred with eminent engineer award of the year 2020। V K Yadav ji को वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो अभी पिछले क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि ये जो रेलवे बोर्ड है भारत का, वहाँ के पहले चेयरमैन और सीईओ थे विनोद कुमार यादव जी। इनको अभी हाल ही में एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड दिया गया है 2020 का। और ये जो अवार्ड है ये दिया गया है आईईटी के द्वारा, यानी institution of engineering and technology के द्वारा। और ये अवार्ड दिया क्यों गया है? ये अवार्ड दिया गया है इनके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए, जो कि इन्होंने भारतीय रेलवे के मॉडर्नाइजेशन के लिए अपना योगदान दिया है। नेक्स्ट अपडेट है Goa's 14 year old Leon Mendonca becomes India sixty seventh grand master. Goa के 14 वर्षीय लियोन मेंडोनका भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। तो ये हैं लियोन मेंडोनका और एक्चुअली में ये गोवा से हैं और इनकी उम्र है 14 वर्ष की और अभी हाल ही में ये भारत के सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर बने हैं। नेक्स्ट अपडेट है ISRO chairman K Sivan gets 1 year extension. ISRO के अध्यक्ष के सिवन जी के कार्यकाल को एक साल का विस्तार मिला है। तो एक्चुअली में जो, हाँ, इसरो के चेयरमैन हैं के सिवन जी, इनका कार्यकाल 14 जनवरी 2021 को समाप्त होने वाला था, लेकिन जो भारत सरकार है इनके द्वारा जो कार्यकाल था के सिवन जी का उसको एक साल और आगे बढ़ा दिया गया है। तो अब ये इसरो के चेयरमैन और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के सेक्रेटरी के रूप में 14 जनवरी 2022 तक कार्य करेंगे। बात करें इसरो की तो ये भारत की स्पेस एजेंसी है, Indian space and research organisation. इसका हेडक्वार्टर है कर्नाटका में। इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1969 में और चेयरमैन है के सिवन जी। नेक्स्ट अपडेट है Arif Mohammad Khan release the book Sabarimala Vijnana Kosham authored by K S Vijayanath. Arif Mohammad Khan ji ने के एस विजयनाथ द्वारा लिखित पुस्तक सबरीमाला विज्ञाना कोशम का विमोचन किया है। तो आरिफ मोहम्मद खान जी ये हैं केरला के गवर्नर। ओके, केरला के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान जी। इन्होंने हाल ही में एक बुक का अनावरण किया है, विमोचन किया है, जिसका नाम है साबरीमाला विज्ञाना कोशम। ओके, और ये बुक की ऑथर हैं के एस विजयनाथ, ये भी याद रखिएगा। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओके, साथ ही नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर आपने बेल आइकन भी ज़रूर दबाया हो। और रिवीजन के लिए आपको pdf file या MP3 file चाहिए तो उसकी भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ पे विजिट करके फ़ाइल डाउनलोड कर सकते हैं।